कि अपिसोड के आज के इस एपिसोड में मैं अनूप सोनी आप सब का स्वागत करता हूं क्राइम पिट्रोल सतर्क में जो एपिसोड हम आज आपको दिखाने जा रहे हैं वो जुर्म और अत्याचार की परिनीती दर्शाता है हर धर्म में एक बात जरूर कहीं गई है खुद से कमजोरों की हिफाज़त करना लेकिन हम अपने आसपास क्या देखते हैं कमजोरों पर जल्ब उनके खलाब घिनोनी साज़िश औरत बेशक शारिरी रूप से मर्दों से कमजोर होती है लेकिन भावनात्मक और सहनशीलता के मामले में वो मर्दों से कहीं आगे है औरत से जुड़े अपरादी घर घर में मौजूद हो चाहे वो पती जो लड़का पैदा करने के लिए पत्नी को मारता हो चाहे वो सास जो दहेज के लिए बहू को तंग करती हो चाहे वो बाप जो बेटी को पढ़ने से रोकता हो और कम उम्रे में उनकी शादी कर देता हो आज का ये केस हर अउरत के लिए एक सीख कि आउरत का उधार खुद आउरत ही कर सकती है इसलिए खुद के खलाप होने वाले हर जल्म के लिए आवाज उठाईएए बाहर आजाओ धबज्दू कर दो, हमाजनू अब तो हाथ छोड़ दे बाबी जी का, सब को छोड़ के आगे तेरे लिए सारा इंतिजाम हो गया इंतिजाम, अरे सब इंतिजाम हो गया अम कहां जा रहे हैं? अरे, बता तो रहा हूं बाबी जी, मतलब नोकरी के सारी बात हो गई है तुम दोनों के शादी होना वाकिया, ज्रड़ी कर लो आदो वो भी करवा लेते हैं ना? मंगलम भगवान विष्णू, मंगलम गरुद्वजा अचे देखो मैं तैयार हो गई हूँ के तैयार हो गई हूँ के तैयार तो हम भी तीन तीन दूले अब शादी छोड़ो चलो सुहा कर आत मनाते हैं हाँ हाँ सब्याद आरे हो मैं हाँ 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 अबस निकले रहा हूँ हुआ हो हीरोईन सारा दिन ये पंखा साफ करना है बाकी का काम तरह बाप करेंगा क्या नहीं बस कोई है पैसे ले और समान के लिसके चला मार्केट जाके समान लेके आ और हाँ टाइम से आना वापसगर कहां जा रहे हो तुम चुपचपना अपने काम से काम रखा करो समझ में आ गया तनी बार मना किया तोका मत करो पीछे से लेकिन अधात नहीं जाती है सर मेरा नाम दीपा कुल करणी है मैं एक सोशल वर्कर हूं मुझे ये लड़की कल रात को अकेले रोड पर मिली सर ये बहुत गबराई हुई थी मदद मांग रही थी और जब इसने मुझे अपने बारे में बताया तो मुझे लगा कि इसे पुलिस टेशन ही ले जाना चाहि अच्छा कि आपने नाम के बटा तुमारा सब हमारा नाम मोहिनी संथालत है कहा की रहने वाली हो जार खन तरवा गाउस है क्या हुआ तुमारे सब हमारे माबाप नहीं है चाचा के गर रहते है एक दिन चाचा बोले मंडी जाना है दोके से किसी आदमे को बेचती है ये मैडम जी कौन है वो तो नहीं मालूम साब फिर एक जगह गाड़ी रोके तुम बिल्कुल फिकर मत करो है तुमें सेफ हो शिर्के मोहिनी को एंजियो बेजनी के तेया है रहते है तुर्टी इसके चाचा के डीटेल्स गाओं के डीटेल्स सब ले लेना ये दीदी के साथ ज यार वो लड़के आने वाली थी ना क्या हो उसका नहीं आई आई अ कुछ प्रवल में तो किसी यार को दूनना परेगा क्यों च्या हो उसका इसका इसका इसके इसका इसके परश्याण की होगा तेंशन मतलो, मैंना तुम्हारी लिए उससे भी अच्छी लड़की ढूला हूँ अरे यार तुम समझ नहीं रही हो, मेरे माबाप मेरे पीछे पढ़े हुए शादी के लिए, बान देंगे मुझे किसी के बिसाथ, फिर रोती रेना अके लिए बैठ कर तुम तेंशन क्यों होड़े हुए, मुझे तुम से जादा उस बाप के फुक्रे, और वो लोग ढूंदे हुए, से पहले मैं ढूंगे तुमा लिए, जानते हुने कि अप्मा प्यार करती हुए, ऐसे खो दूंगे साब दो देन हो गए, हमारी बेटी नमिदा की कोई घबर नहीं, कहां है, किस हाल में है, हमें कुछ पता नहीं छोड़ कियो बोल रही हुए, सच क्यों नहीं बताती ही सर को के लड़की भाग दे हैं तुमारी, सामाई लड़की उस लफंगे दीपक के साथ भागी है तुम्हें पुरा यकीन है यह उसी लड़के के साथ भागी है? हाँ सर, पुरा यकीन है उस लड़के के साथ ही भागी है कोई भी लड़का ढूंड़ो इसके लिए और शादी करो इस गर में जादा नहीं देखनी है मुझे यह लड़की अजिस सुनिये तो सही सत्राइज साल में शादी पता है न गहर कानूनी है आज सर पता है कि गहर कानूनी है पर गरीवाद में करें तो करें क्या सर सब लोग तू-थू कर रहे थे अब इज़त जाये से अच्छा तो आजमी चेल चला जाए बहुत सम्झाया पर समझ नहीं रही थी वो उस लड़के में हद करती सर एक जन तो हमारे घरी आ गया था साफ पयार से बात करना तो इन्होंने कभी सीखा ही नहीं इतनी सक्टी दिखाए इतनी सक्टी दिखाए कि बेटी घर से ही भाग रहे मैं उसे पयार से समझाओगी बस एक पार ढूड़ दीचे एक पार ढूड़ दीचे मेरी बेटी को देखें, आप गवरेयन है, आप दीपक और नमीदा की डिटेल्स नोट दरवा दीजा, हम उन्हें जल्द से जल्डोंडेंगे, सब्सक्राइए? माला मटन चॉप गई थी? नहीं सर, हमारे गर नॉर्विज नहीं बनता, वो सब्सक्राइए ने गए ती और शाम तक नहीं लोटी और नाई फोन साथ ले गई थी कि फोन लगाकर की देखें कि वो कहा पे है? तो अगले दिन जब वो नहीं लोटी तो मैंने मीसिंग की कॉंपलेंट लिखवाई थी आप लोगं को किसी पर शक्क, किसी तो कोई जगड़ा दुष्मनी जो ऐसा कर सकता है? सर, हम लोग मेरे क्लास लोग हैं, हमारे किसी से क्या दुष्मनी होगी? ठीक है, जाओ पुला नाटक है, शिरकी है रामे बास एक दाँ तो किसी ने ने पूछा बॉड़ी कब मिलेगे? तो जोल लग रहा है एक कान को रे माला की डिटेल्स निकालो, और एक कोंडे फैमिली की डिटेल्स निकालो प्लीज, प्लीज मुझे यहांसे जाने दो, मुझे यहांने दो ए, नो टंकी बंद कर अपनी समझी, पकड़ी कबने ना दोगे तयारोजा बोला ना इक बार, रोना बंद कर और ना दोगे तयारोजा और आराम कर हम, फोटो देखी? मैं आज ही आई बाबा को उसकी फोटो बेचता हूँ लेखना शादी के लिए फौरण हा कर देंगे अरे लड़की सिफ 17 साल की है ना बाली गये वो, पहले उसकी एजप्रूफ के ने जूटे पेपर्स तैयार करने दे शानती रख ठीक है सर, कोंडे फैमली के पडोसें से बात किया सर, हेरानी की बात है कि पडोसें तक को नहीं पता था कि माला उस घर में नौकर थी या फिर श्याम की बीबी सर, ये कोंडे फैमली माला के साथ बहुत बुरा वैवार करते थे उसे नौकरानी की तरह ट्रीट करते थे फिर अचानक से एक दिन उन्होंने कहा कि श्याम और माला की शादी हो गई किसी को नहीं पता चला कि उनकी शादी कब होई उस तो पहले से जोल लग रहा था शिर्किया कोंडे फैमिली के डिटिल्स निकाली हाँ सर ये श्याम को जुए की लद्व को काम आम कुछ करता नहीं था कमाकान के पास भी कोई काम नहीं है पर ये वैशाली घर चलाने के लिए नर्स और हाउसोल हेल्प का का काम करती है दूसरों के घर में नौकर प्रवाइड करवाया करती थी चिर्के मुझे वैशाली के काम में भी जोल लग रहा है पता करो ये नर्स और नोकर प्रवाइड करने के नाम पे कुछ काले दंदे तू नहीं कर दी थी सर, सर हमने पता किया माला का बर्स सेटिटिफिकेट निकली है तु तु ते काम करो उड़ाय ओफिस से माला के फिंगर्प्रिंट और फोटो के बेसिस पे उसके आधारगाट के डिटेल्स निकलबाग हो सकता है असली डिटेल्स में सर नमस्ते नमस्ते अंटी अंटी नमीता देदिका है मेटा वो घर पर नहीं है अपने मामा के घर गई है अपने माम था क्या हाँ अटी में ख्लास में फॉर्स रेंख लाईँ ना तुम्हें तुम्हें को थेंक भूला था पर मम्मी उतो घर पर ही नहीं है कोई बात नी बेटा तुम आंटी को देदे अंटी नमीता दीदी को देदेगी देखिएगा नमीता बहुत अच्छी टीचर बनेगी उसके तो जिंदीगी सफल होगी चलिए आहम निकलते है अजयर लिए अजयर निकलते है Sir.. Sir.. यह माला को अरिजनल अधार कार जिसमें माला का नाम माला कोंडे नहीं माला सुर्वे है और इसमे एड्रेस बंडारी के पास अंबाडी गाउं कार एक काम करो दूपती यह माला के गाउं छाओ सुर्यों फैमिरी के सारे डिल्स निकाल, पता करो ये माला की शादी होई थी भी या नहीं? सर सर, माला के पीम रिपोर्ट सर रिपोर्ट के इसाब से उसकी मौत साथ सेप्तम्बर की शाम चार बेसे छे बजे की बीच मौई थी शेके इंसान ने हैवान हैवान इत्मी छोटी सी उमर में उसके साथ जबरदस्ति की कहीं सारे लोगों ने सिगरेट के चटके दे, काटा, उसको खरोचा, वो सकता उसके साथ गैंग रेप भी किया होगा और इसके वज़े उसका खून भा और उमर गे वो सकता है साथ, वैसे ये कोंडे फैमली के बारे में जो इंफरमेशन बिली है उसे भी जुटलाय नहीं जा सकता साथ क्यूंकि थकान बॉड़ी को सही नूट्रिशन ना मिलना को पोशन ये भी मौत का एकारण है चिरिक्या में इंफरमेशन ने सबूत चाहिए हमें पता करना होगा ये शाम की शादी हुई थी भी या नहीं और ये भी पता करते ये कोंडे फैमिली सच बोल रही है जूट और ये चीज़ पता करनी हूँ ये शाम और रमाकान का डिने अभी बॉड़ी पर जो सिमेश मिले उससे मैच होता ही या नहीं हरे देवा ठेक बोला दार मैंने ये माला सिफ चतल से बोली दिखती है लेकित है नहीं सब मुझे पक इरी ये माला नँ बाहर जांगे दड्रू मारती है और ये ये उसका पती है अरे जब भी छूले जाता नो, उसको तो काट में दॉड़ती थी वो, बहुत लेता था नो, उसकी साइट, बोलती रहेगी मैं तुझे, अरे दोका दे रही थी वो तुझे, सर मैं उसे बहुत प्यार करता था, वो जब हो गए थी तब पूरे मार्केट में उसे डूढने गय अच्छा, शादी की फोटो दिखा दीजे, हाँ, सब शादी तो इतने धूमधाम से होई नहीं थी, बस घरवालों के सामने ही, घर में हो गई थी, और उसके बाद फोटो भी कीचा था तो फोन से ही कीचा था, और इसके हाथ से फिर गलती से फोन पानी में गिर गया, अधर के अड्रेस बंडारा का था, क्या, आधार कर्ट, उसके पास आधार कर्ट भी था, लेकिन हम लोगों को तो खाली, बर्च सर्टिफिकेट मालूम है, और वो तो अनात है, यह पता था, पर भरिवानाद भी हो गई, कहां मेले आपको, वो ओफिस हाई थी मेरे, क्या है इदरा हो? धीदी, मेरा नाम है माला, मैं, मैं आनात हूँ, मेरा कुई नहीं है, कोई काम मिल जाता तो, पड़ी लिकी हो? सादा पड़ी लिखी तो नहीं हूँ और जाड़ू बोचा कर सकती हूँ ठीक है, आइडी में कुछ अधार काड बगरा कुछ है, पर मैं देखती हूँ ती, अधार काड तो नहीं है, पर हाँ, जनम प्रमाण पत्र है ठीक है, मैं देख लेते हैं, कुछ होता है तुमें बताते है सरमाला की कहानी सुनकर मुझे उस पर तरस आ गया था दिखने में भी ठीक ठाक थी हुआ, इसलिए मैंने वहनी से कहा कि आप ही पूछ लीजे उसे कि अगर वो शादी करना चाहती है मुझसे साब, उसने भी मना नहीं कि आहां बोल दिया तो मैंने शादी करवा दी सज बोल रहे है यह? हाँ यह सज बोल रहे है? हाँ, ऐसे ही हुआ था सिरके, इस शाम की डियन ने टेस करवा तो अरमा कान गजी मेरा? मेरा क्योँ, मैंने क्या किया? इसने कुछ किया? मतलब मेरा मतलब है माला तो मेरी बेटी जैसी थी बहुत ही तर क्यों रहा हूँ हाँ सिर्के इन दोनों का डियन रेस करवा हूँ सिर्के ये कॉंडे फैमिली का जोल है वो रमा कान देखा इतना डरा हुआ थी मुझे लगता है माला से जबरदस्ति प्रोस्टिटूशन करवाती थी हो सकता है सर लकिन अगर एक परसंट भी चांस हुआ कि माला एक काम जैनबूच athletics कि करती थी एसे कमानी के लिए तो 살 नहीं शिर्गी, अगर वो जानबूच के करती थी, इतनी पैसे कमाती थी, तो पैसों का क्या करती थी? त्यूकि उसके मौत का एक कारण, कुपोशन भी है, उसको ठीक थरे से खाना भी नहीं मिलता था, ये वहिशा ली के एजन्सी का कुछ पता चला, है इस एजन्सी? आजए, इसकी अजन्सी लीगल है, रजिस्टेट भी है, हमने ख़मरियों कर दे कर दे कि फैमिली की सारे डिटेस चाहिए मुझे? पास, फ्यूचर, प्रेसेंट, सब एक है सिर्ण क.. कौन हो तू? अर्ड बुली आदो हमारा. मना किया था न? बोला थाना दूर रहने के लिए? इसका मैरा कियो? मेरी होने वाली बीवी हो, यार! मुझे भी पता है कि होने वाली बीवी है, तुम्हारी नहीं. लेकिन तुम्हें भी इच्छी तरह पता होना जाहिए.. कि माला की मौत के बाद ना, हम कितनी बड़ी मुश्किल में पास जुके हैं अरे, पुलीस को शक हो गया है दिन राज सवाल करी, जीना अराम कर रहा है हमारा और उसके बाब तुम ये थोड़े टाइम दूर रहो इससे अरे, मेरे माँ बाबा मेरी शादी का सेरा लेकर खड़े करा देंगे मेरी शादी किसके साथ फिर हमारे बीट जो कुछ भी आना सब भूल जाना आचा सुनो, मैं राम भावु के यह उपर आता हूँ है, ठीक है? आप माला सुर्वे के माता पीता, सभीता सुर्वे और हीरानन सुर्वे हैं? नहीं, हम लोग रहा होते, सुर्वे तो बोथ है, जिनसे चार महीने पहले हमने घर खरी दाता तो वो लोग अप का हैं? पता नहीं मैडम, सुर्वे लोग तो यह गाउं छोड़के कप के चले गए? आप को? मैडम में सुशी लाउन की पडोसन, वो लोग बहुत कमी ने थे, अपने बेटे मकरम की शादी में खर्चा करने के लिए बीचारी माला को बेच दिया और जब बिरादर में थुटू होने लगी, तो यह गर बेचा और भाग गए इसे पेचानती हो? हाँ, यही तो है माला, किसे के इसे नहीं पेचानूंगी? बचपन से देखा है मैने इसको तो सुर्वे फैमिली कहा है, उनके बारे में कुछ जानती हो? महपापका तो पता नहीं, पर सुना है, मकरन विठन नगर में अपनी ससुरान में घरजवाई बनके बैठा है सर्थ घर भी एचकर जाने के बाद माला के मातब मेताव किसी ने गाव में नहीं नहीं देखा मकरन का भी यही कहना है कि वो अपने आखरी दिनों में हरी दुबार चलेगा हरी दुबार, उन्हें कामाने ने पाप दोने गया होंगे सर्थ मकरन का कहना है कि उसके शादी के बाद से ही वो चलेगा और उसके बाद उसके साथ बहुत नहीं कोई बात चीत नहीं सर, माला की बोड़ी पर जो तीन लोगों के सीमन मिले थे, उसके DNA रिपोर्ट आ गई सर, उनमें से एक का DNA, श्याम के DNA से मैच करता है, और दूसरे दो, रमा कान का DNA सीमन से मैच नहीं करता है, मतलब कोंडे फेमिली माला के बारे में जो बोल रही थी हो सच हो सकता है, यह यह कि उसके साथ किसी ने जबरदस्ती की या रेगा, सर, डिलिश एक लड़की की पूछता जाईए, कुछ दिन पहले हो आपने बाइफ्रेंड के साथ गर चे बाग गए थी, वो लड़की नागपूर में दिकाई गी, उसका नाम है नमिता शीन, यह पोटो और उसकी उमर 17 सा माला कॉंडे उस माला सुर्वे मटर केस सुलाजने की बजाए उलचता ही जा रहा है, पुलिस ने माला का बैक्ड़ाउंड तो चेक्किया है, लेकिन गतल के मकसद को लेकर पुखता ताउर पर कोई बयान देने से बच रही है, पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में एक्सेसिव स और यही उसकी मौत की वज़ा बनी, अगर हां तो फिर कातिल कौन है, उसका पती, ससुराल वाले, यह बाहर का कोई शांस, माला के माबाप ने उसे किस के हाथो बेचा था, और क्या माला के कतल में उसके माबाप का हाथ भी शामिल हो सकता है, तो तू चाकु देखके डर के अगरे भागा और टेमपो से टकरा है ना? हाँ साब, उसका चेरा देखा? किसके हाथ में चाकु था हो? चेरा नहीं देख पाय साब, तेरे जेब में हमें कार्ड मिला, विजटिंग कार्ड, वहिशाली कॉन दे, तू कैसे जानता उसको? पूब यह सच बोल, तेरी हालत दे माडम के पास कमिशन के लिए काम करता था साब, एजन्ट था ना? किस चीज का एजन्ट था तू? साब, मेड और नर्स के लिए लड़की लाखर देता था माडम जी को. शीर के सुना क्या माडम जी? तो यह वहिशाली माडम जी है, और तू उसको नर्स और मेड के नाम पे जो लड़कियां लाके देता था नावालिक, वो दूसरे धन्दे के लिए ना? नहीं साफ, मैं ऐसो कुछ नहीं करता है साफ. चीर के, ये सब निकालो, इसकी पट्टी विट्टी निकाल, दूसरा हाथ तोड़ और लिके चलो इसको जिए. ज अजो मैं mystery के लिए ल्ड़किशिया करता था साफ, पिछले दो साल से में भी है. ये मोहिनी संधाल गो भी तू लेके जा रहा था ना मैबम जी को बेक्षने के लिए? लिकी Żाने वाला था सभ लेकिन हो नाभपूर शे पहले लिग हम घृटर के भाग गए स descrição और माला सभ जा भी माला को भी पेचने के लिए फ़ यह पेचने के लिए लायाथ सा सॅ लेका मेम जी संदे बहुत पहले ती शाहा है लेकिन शाम का उसको लिला गए तो वो विकास भी साब बहुत बहुत बार जबरदस्ति किया साब माला के साथ विकास कोल माडम जी का पडोसी है माडम जी का लफडा चाल हुए साब उसके साथ कि शाम को कोई और काम दुद्दा नियों क्या? शाम नहीं मेडम जी झाल ऑज विकास जग अझुछल अए भीर्ण कहते हैं, मालो किसीटे है बालो हुग किसीली फिपटा वो हो तो और उमर भी कंचीघ ठी हका सब और सब लुटे ऑम्समे उसमें ही उसमें उसमें हुगी जीक्टा माला के बड़-, नमीत आगए, सब. उसको उसको बॉडपरेंड ने पयार के जासे में घरसाई बेग़ेग के लिए का एता सब. ये यह थी? हाँ सब. वो मैरणजी उसको विकाँ खुच करने के लिए रखे हः था, लेकिन इसे पहले विकास कुछ करता, उसने देखा कि… तो अंदर कर रहा था? तेरी हिंमत कैसे भी मेरे होने वाली बीवी पो हाथ लगाने की? होने वाली बीवी है ना? कुई तो नहीं है ना? चल! एह! साले, हर बार तेरी मनमर्जी नहीं चलिगी, समझा? तो बारा अगर तुने उसे हात लगाया ना, तो… अल लगाओंगा, क्या करेगा अभे तू? यह अगर मेरा! तुम लड़कियों को समझते क्या हो? शिर्की, जल्दी जलो. इससे पहले कि विकास नमीदा को नुकसान पहुँचाए, हम वहाँ पहुचेंगे. सर. मैंने मड़नी किया, सच कह रही हो मैं. लोगों के घर नर्स और मेट भेज भेजकर उत्रे पैसे नहीं कमाती थी. जिसे घर चले. और उपर से क्लाइंट और लड़कियों का पोलिस वेरिफिकेशन का जंजट अलग. और इसमें लड़कियों को बेचती थी तो लाकों रुपे मिलते थे. सर मेरी मजबूरी थी एकरना. क्योंकि मुझे मालूम था कि मेरा पती रामा का देंग नंबर का निकमा है. और गर मुझको ही चलाना. नौकरी चले जाने के बाद जो बज़ी कुछी हिम्मत थी वो भी चली गी. विकास और उसके बारे में मुझे पहले से ही पता था. लेकिन मैं कुछ बोल नहीं सकता था. क्या बोलता सर में? और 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 अगर सामने से आईगी तो कौन छोड़ता है? पर सर, वो मुझसे उमर में बढ़ी थी. इसलिए घरवालों और सोसाइटी को दिखाने के लिए अपनी उमर की लड़की से शादी करना मेरी मजबूरी थी. इसलिए वैशाली नमीता को मेरे लिए धून लाई थी. लेकिन जब मैंने पहली बार नमीता को देखा, तो मेरा उस पे दिल आगिया, सर. लेकिन उस साले शाम ने सब कड़बड कर दी. सर, विकास को पता था कि मालाव मेरी है. फिर वो उससे मजे ले रहा था. और जब मैंने नमीता को हाथ लगया, तो मारने मरने पर उतर आया. वो मेरी होने वाली बीवी है. शादी करूँगा मैं उससे. जैसे कि उसको पता ही ने था कि शादी का सिर्फ नाम है. वो चरिप बनने के कोशिश करता है रहती. हमको सब पता है. उन जानवरों में से तु भी एक था ना? नहीं, सर, सच में मैंने कुछ नहीं किया. वैसारी तो जिन गड़कों को लेकर आती थी, उन गड़की उपर मुझे तरस आता था. शुरू शुरू में थोड़ा बुरा लगता था. लेकिन इतना पैसा कमाने लग गई कि हर लड़की देखकर मुझे वो खरीदने और बेचने का सामानी नजर आती थी. नमीदा को इसने बेचा? उसके बॉइफेंट टीपक ने? मुझे नहीं मालूप था. Human trafficking पहले prostitution के लिए किया जाता था. लेकिन शर्म की बात ये है कि अब शादी के लिए दुलहन तक खरीदी जा रही है. ये चलन पढ़ रहा है. और इसके बढ़ने की एक वज़ा ये भी है, कि जनसंख्या में लड़के और लड़की के उयानिपात के बीच में फर्क है. ये नतीजा बेटे और बेटियों में फर्क का है, यही वज़ा है कि बहुत सारी जहों पर बेटियों को पैदा होते ही मार दिया जाता है. यहने विकास और दामुदर से मैच करता है। वो तो होना ही था शिर्की। क्योंकि दोने ने कन्फेस भी कर लिया था ना माला के साथ उनों रिप किया है। सर। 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 हॉस्पिटल से फोन आया था। कल रात दामुदर की हुस्पिटल में मौत होके। शिर्की दामुदर का जिस जगह एक्सिडेंट हुआ वहाँ सीसी टीवेगे देखो। सर। सर एक और बात, नमिता की बड़ी के बात जो नाखुन मिला है। डियन रिपोर्ट से पता चला है कि वो नाखिन किसी औरत का नहीं बल्कि वो आजमी का है। को सकता है सर। बहुत सारे आदमी लोग अपनी चोटी उंगली का नाखुन बढ़ा के रखते हैं। उसमें नेल पंट बगेरा लगाते हैं। इसका मतलब शिर्के उस कमर में शाम और विकास के आलावा तीसरा आदमी भी था। जिसने नमिता का मुर्डर किया। थान्रीटे लीटी.. उस कमरे के बाहर यह ब्रेसलेट मेम.. सर मस्द desas बोल रहा हो मेरा ब्रेसलेट खो गया तू रहता कहा है? नितिल्ली में रहता ह sacr. इल्ली में रहता है.. तेरा ब्रेसलेट नाथपूर में मिलता है... तो चूर ने यहां चूरी किया और नाथपूर में फेग दिया वो भी उसी जगह जहा नमीता का मुलडर हुआ रून के बाहर हाँ लिख दरा मोबाइल लोकेशन भी न उसके गर के आसपास का दिखा रहाता उस दिम सच बोले तो हड़िया तोर दूगा दिरे वो जो दिल्ली पुल इससे पता चला सर के नमिता नाखपुर में है मैं सीधा नाखपुर के लिए निकल गया सर वाह मेरा एक तोस्थ रहता है उसको भी मैने बोला कि नमिता नाखपुर में वो चेक करे शक नहीं हमें यकीन है महेंदर शलाखों के पीछे था, जबकि दीपक को उसी के दोस्तों ने मरने के लिए रेलवे ट्रैक पर छोड़ दिया था, हाला कि पुलिस को अब तक उसकी लाश नहीं मिली थी इस सब के बीच पुलिस ये भी पता लगाने की कोशिश कर रही थी कि दामोदर और वैशाली के अलावा हुमन ट्राफिकिंग और देव एपार में अलग-अलग राज्यों के बीच कौन-कौन और कितने लोग इनवाल थे तभी एक और हैरान करने वाली ख़बर सामने आई रिपोर्ट के मताबिक नमिता के गमरे में मिला टूटा हुआ नाखुन महेंदर का नहीं था तो कौन हो सकता था जो उस दिन आउट हाउस में नमिता तक पहुँचा और उसका मॉडर करके फरार हो गया तो सच जिस बार के बाहर दामोदर पर हमला हुआ हमने वाकार डंब डाटा चेक किया तीन नमबर मिले है एक डामोदर का दूसरा गाड़ी वाले का और तीसरा दिल्ली का है और यही नमबर मडर के वग नमिता के घर के पास भी एक्टिव था किसका नमबर है? सब शिरके, दिल्ली पुलिस को इन फम गोई इसको आरेस्ट करें नमिता को पेच के तरह मन नहीं भरा तो उसको मार ने पहुचा और मार भी दिया नहीं सब यह जो तरह नहीं नापन टूटा है ना यह मुर्डर स्कॉट पे मिलाया हमको समझा सच बोल सब नमिता को हम नहीं पेचे सब हम तो उसको बहुत प्यार करते थे अरे जिन्दगी थी वो हमारी लेकिन हम चे एक गल्ती हुई सब कि वो मुखे जैसी दोस्ट पे हम विश्वास कर लिया और उससे मदद मांगे सब जब हम नापपूर पहुचे और दामदर को फोन किया तो पहले हुँख हमारा फोन नहीं उटाया फिर गए उसके पास और चागू दिखा के फिर नमिता के बारे में पूचे वो पताया सब कि नमिता खाए है किस कमरे में और उस कम्रेगी चावी उसके जेम में थी। लेकिन साब, इनी आतों से हमने उसको मार डा रहा है साब। इनी आतों से मार डा रहा है। चल अब नागपूर, जेल में संत्रा की लदाओं तेरे को। साब। सब बेटा की शुरुआत से लेकर आज तक प्रॉस्टिटूशन और हियूमन ट्रैफिकिंग चलती आ रही। इसका मतलब यह हुआ कि बेशक हमने चाहे जितनी भी तवक्की कर लियो। लेकिन औरतों के बारे में हमारी सोच नहीं बढ़ती। औरतों के इस दशा के लिए नसर्फ उसे खरीदने और बेचने वाले बलके घरवाले पती, बाप, बेटा, भाई और समाज के ठेकेदार सभी जिम्मेदार हैं। जब तक औरतों को मर्द खरीदते रहेंगे उसे बेचने वाले पैदा होते रहेंगे। अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ, फिर मुलाकात होगी ग्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ और उस पर हमारे एक्सपर्ट के विश्लेशन के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें ग्राइम पेट्रोल सतर्क. जैहन!